परदेश की खुबसूरत पेटर नगरी धुलाओजी में इन दिनों अवारा पशू स्थानी लोगों की परिशानी का सबब बनते जा रहे हैं यहींने यह सडक हाथसों का भी कारण बने लगे हैं जिसके चलते लोगों ने पशासन से जल्द कारेवाही किये जाने की मांगी है परदेश की खुबसूरत पेटर नगरी धुलाओजी में इन दिनों अवारा पशू लोगों की परिशानी का सबब बन गए हैं जादा तर परिशानी मोड पर आती है अवारा पशू के एकदम सामने आने से कई बार तो हास से भी हो चुके हैं अब लोग सरकार और प्रशासन से अवारा पशू से मुक्ती दिलवाने की मांग कर रहे हैं डिलॉजी की टेक्सी ड्राइवर और बस ड्राइवर ने कहा कि उन्हें गाड़ी चलाने में खासी दिक्कते पेशा रही हैं जब वो गाड़ी चलाते हैं तो अचानक अवारा पशू सामने आ जाते हैं जिससे हासा होने का खत्रा बना रहता है अवारा पशू के कारण आए दिन रोड पर एक्सिडेंट हो रहे हैं जब भी कभी हम गाड़ी लिखे आते हैं तो मोर पर ये अवारा पशू आ जाते हैं और हमें अचानक ब्रेक लगाने पड़ती जिसके कारण पीछे वली गाड़ी भी आवारी पर उपर चट सकती है या कि SDM रिच्चा वर्मा ने कहा कि लोखनिमान विभाग को आदेश दिये जा चुके हैं कि आवारा पशू दिखते ही उन्हें गौ सदन भेजा जाए अगर आम जनता अपने पशू को छोड़ती है तो उनके चलान काटे जाएं इसकी पावर PWD वालों को है इवन पुलस को भी इस चीज की जो है उचित निर्देश दिये जा चुके है